तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के इस वीडियो के अंदर बात कने वाले HAL के बारे में याने की हिंदुस्तान एरोनौटिक्स लिमिटेट के बारे में आज के दिन HAL के अंदर हमें 1.6 प्रतीशत की तेजी देखने को मिल रही है बाकर है H.E.L. को लेकर क्या important updates निकल कर आ रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसा कि आपको बताए कि G20 समित यहाँ पर चल रही है और उसको लेकर इंडिया की तरब से एक बहुत बड़ा commitment निकल कर आ रहा है इंडिया नाइजीरिया के अंदर 14 billion dollar का investment करने जा रही है अब आप सोच रहे होंगे कि इंडिया नाइजीरिया के अंदर investment करने जा रही है 14 billion dollar का उसमें H.E.L. को क्या benefit मिलने वाला है तो यह जो investment होने वाला है यह अगर आप देखेंगी कि किसकि सेक्टर में इंवेस्मेंट होने वाला है तो यहाँ पर clearly mention किया गया है steel सेक्टर में, petrochemical सेक्टर में, power generation सेक्टर में और साथी साथ defense सेक्टर के अंदर भी investment होने वाला है अगर हम defense सेक्टर को यहाँ पर bifurcate करें तो यहाँ पर आप clearly देख पाएंगे कि Nigeria के अंदर जो 14 billion dollar का investment यहाँ पर इंडिया करने वाला है उसमें एक billion dollar का investment सिर्फ defense industry के अंदर करने वाला है और यही पर सारा खेल हमें देखने को मिल रहा है यहाँ कि एक billion dollar का investment जो यहाँ पर इंडिया करने वाला है Nigeria के अंदर उसमें Nigeria ने अपना interest दिखाया है Indian light combat aircraft यहाने कि LCA Tejas में, drones में और साथी साथ personal carriers में तो जैसा कि आपको पता है कि हिंदुस्तान Aeronautics Limited जो की HAL Tejas बनाता है, Tejas Aircraft बनाता है तो ultimately यह जो order है, यह HAL के पास में ही आने वाला है और इसी के चलते हमें HAL के अंदर मंडे के दिन काफी शांदार तेजी देखने को मिलने वाली है Second update की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते है IAF Procurement of 100 LCA Tejas Mark A1 Fighter Jets to reinforce Western Sector तो याने की 100 Tejas Fighters और यहाँ पर ready हो रहे हैं और इसको लेकर यहाँ पर जो G20 Summit हमें देखने को मिल रही है आज के दिन याने की 9 सितंबर और कल के दिन 10 सितंबर के बीच में उसमें काफी बड़ा order इंडिया को हाथ लगते वे देखने को मिल सकता है और अगर Tejas Fighters Jets का अगर order यहाँ पर मलता है तो ultimately HAL का share मंड़े के दिन आपको rocket बनते वे देखने को मिलने वाला है आधी साथ HAL को लेकर एक और बड़ी update निकल कर आ रही है जहाँ पर HAL, Zen Technology और Bell दोनों के अंदर FII ने अपने स्टेक को काफी हद तक increase कर दिया है अगर आप देखेंगे तो financial year 2023 के अंदर quarter 1 में HAL के अंदर FII ने अपने स्टेक को 8.58% से बढ़ा कर 11.02% कर दिया है यानकि April to June quarter के अंदर FII का स्टेक और में 3 प्रतीशत से increase होते वे देखने को मिल रहा है और ये 3 प्रतीशत का नंबर बिलकुल भी small नहीं है यहाँ पर करोडों शेर्स खरीदे गए है जैसी ये report निकल कर आई है यहाँ पर HAL के दिन definitely Monday के दिन हमें काफी शानदर मोवेंट देखने को मिलने वाले है साथ ही साथ आपको पता होगा company ने split की announcement करी है company split देने जा रही है 1 is to 2 के ratio का जिसकी X state हमें 29 September देखने को मिल रही है याने कि अभी भी आपके पास काफी शानदर मोगा है यदि आप HAL के अंदर खरीदारी करना चाते हैं और split के लिए eligible होना चाते हैं तो अगर हम last trading session की बात करें तो वहाँ पर deliverable base काम में काफी शानदर यहाँ पर positions देखने को मिली total 14,47,000 quantity हमें last trading session में trade होते वे देखने को मिली और उसके सामने 3,90,000 quantity deliverable base पर उठाए गई है याने कि almost 27 प्रतीशत quantity हमें deliverable base पर trade होते वे देखने को मिल रही है यदि आपने HL के अंदर खरिदारी कर रहे हैं तो यहाँ पर आप अपनी positions को hold करते वे चल सकते हैं पीछले एक साल में company 60 प्रतीशत से भी ज़्यादा की returns अपने investors को बरांकर दे चुकी है और इस shares के जो target है वो near term में around 4300 रुपे तक के निकल कर आ रहे हैं यहाँ घचित अपने निक प्रतीशत से अपने हैं